कायरा का कैरेक्टर। अगर किसी इंसान से अर्पिता डरती थी तो वो प्रिया थी। एक शांत इंसान जिसके मुंह से मुश्किल से एक शब्द निकलता होगा। जब भी हेल्थ रिलेटेड कोई बात आती थी वो नॉन स्टॉप बोल सकती थी। हर तरीके की बीमारी का इलाज बताकर वो इंसान को पागल बना सकती थी। इसलिए प्रिया को नाराज करना अर्पिता अफोर्ड नहीं कर सकती थी। डरी हुई अर्पिता अपनी सीट पर बैठे वेटर को उनका ऑर्डर ले जाते हुए देखने लगी। अपने सामने रखे पानी के गिलास से पानी पीते हुए प्रिया अर्पिता से पूछने लगी, क्या हुआ? तुम मुझे इतनी जल्दी में क्यों मिलना चाहती थी? अर्पिता नीचे प्रिया की बात सुनी। उसे याद आया कि उसने क्यों प्रिया को इतनी जल्दी में मिलने बुलाया था। उसने अपनी पीठ को सीधा किया और अपने बैग्स में से कुछ ढूंढने लगी। उसने जल्दी से अपने बैग से एक लिफाफा बाहर निकाला। ये मेरी इस महीने की सैलरी और बोनस है। अर्पिता ये कहते हुए प्रिया की ओर वो लिफाफा आगे बढ़ाने लगी। संजय के ऑर्डर तुरंत मान लिए जाते हैं। उसने जैसे ही अपने असिस्टेंट को अर्पिता के बोनस को देने को कहा, अर्पिता को तुरंत उसका बोनस मिल गया था। पैसे मिलने के बाद अर्पिता को पहली चीज प्रिया से मिलने की ही सूझी थी। उसे याद आया कि उसे अपने कर्ज भी चुकाने थे। एक और बात है जिसे मुझे तुम्हें बताने का मौका नहीं मिला। संजय को लगता है कि मैं काफी काबिल हूँ और इसलिए उन्होंने मुझे मित्तल कॉरपोरेशन के मार्केटिंग डिपार्टमेंट में नौकरी दे दी है। यहाँ तक कि उन्होंने मुझे सुपरवाइजर की जगह लेने को भी कहा। हालांकि अनन्या अभी तक ठीक नहीं हुई है, इसलिए मैं खाली समय में उसका भी ध्यान रख सकती हूँ। अर्पिता को अपने साथ हुई इतनी सारी बातों को कहता हुआ देखकर प्रिया को ऐसे लगने लगा जैसे कि कोई छोटा बच्चा बहुत दिनों से अपने बेस्ट फ्रेंड से ना मिला हो और वो उसे बहुत सारी बातें बताने के लिए बेचैन हो रहा हो। प्रिया बिना कोई जवाब दिए बस सुने जा रही थी। आगे बढ़कर उसने टेबल पर रखे लिफाफे को खोला, जिसके बाद उसने लिफाफे में से अर्पिता की सैलरी का चेक निकाला और उसे अर्पिता की ओर देते हुए कहने लगी, तुम ये सैलरी का चेक रख सकती हो। प्रिया ने जैसे ही अपनी बात खत्म की, उसने अर्पिता को मना करने का एक भी मौका नहीं दिया और सैलरी का चेक उसके लिफाफे में रखकर उसकी ओर आगे बढ़ाते हुए उसके बैग में रख दिया। उनकी डिशेस भी सर्व हो चुकी थी। उनमें होने वाली बातें भी बाकी लोगों की तरह नहीं थी। प्रिया के शांत स्वभाव की वजह से वो हमेशा चुप रहती और अर्पिता को बोलने देती और उसकी बातों का सिर्फ जवाब देती। अरे हाँ, तुमने उस मॉडल कायरा के बारे में सुना है? अर्पिता प्रिया से पूछने लगी। मित्तल कॉरपोरेशन और टाटा टेक्नोलॉजीज की हाई रेप्यूटेशन को देखते हुए अर्पिता को लगा था कि किसी भी मॉडल को उनकी पब्लिसिटी के लिए सिलेक्ट करना बहुत आसान होगा। हालांकि बात इतनी सिंपल भी नहीं थी। फिलहाल कायरा की मैनेजर अर्पिता को भी कायरा से अकेले में मिलने नहीं देती और ना ही उससे बात करने देती। जैसे ही कायरा के मैनेजर ने सुना कि वो लोग उनसे पब्लिसिटी की डील करना चाहते हैं, उसने तुरंत उनका फोन काट दिया बिना कोई बात किए।
अर्पिता को तो अपना सवाल पूछने पर भी काफी स्टूपिड फील हो रहा था। प्रिया का ध्यान हमेशा अपनी पेशेंट्स की हेल्थ और उनका ध्यान रखने में लगा होता था। ये बात जाहिर थी कि वो कभी एंटरटेनमेंट न्यूज को फॉलो नहीं करेगी। तुम उस फीमेल मॉडल की बात कर रही हो जिसने इंडस्ट्री में कदम रखते सही बहुत सारी पॉपुलैरिटी हासिल कर ली? प्रिया अपने कॉफी के कप को उठाते हुए अर्पिता की ओर देखकर कहने लगी, तुम उसे जानती हो? अर्पिता का उदास चेहरा अचानक से उम्मीद की किरणों के साथ चमक उठा। वो टेबल पर आगे झुकते हुए प्रिया से पूछने लगी, जल्दी बताओ आखिर बात क्या है? मैं उसे जानती नहीं हूँ, लेकिन मेरे डिपार्टमेंट के कई सारे मेल डॉक्टर उसके फैन हैं। मैंने उन लोगों को उसके बारे में काफी बात करते हुए सुना है और ये भी सुना है कि बहुत इज्जतदार लड़की है। प्रिया अर्पिता की ओर देखते हुए अपनी कॉफी का एक घूंट पीकर कहने लगी, उसका कैरेक्टर कितना स्ट्रांग है? अर्पिता अपनी आंखें बड़ी करके प्रिया से पूछने लगी। ये देखते हुए कि अर्पिता इस बात में कितनी ज्यादा इंटरेस्टेड थी, प्रिया और भी सीरियस हो गई। वो अपने हाथ में पकड़े कॉफी के कप को टेबल पर रखते हुए कहने लगी, मैंने सुना है कि कायरा हमेशा बहुत रहस्यमय रही है, इसलिए वो कभी पब्लिसिटी के काम भी एक्सेप्ट नहीं करती है। यहाँ तक कि वो उन इन्वेस्टर्स को भी रिजेक्ट कर देती है जो उसे डिनर पर ले जाने की बात करते हैं। अगर वो इतनी ही एरोगेंट है तो लोग उससे जल्दी नाराज नहीं हो जाते होंगे? अर्पिता प्रिया की बात सुनकर उससे पूछने लगी। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में बेस्ट एक्टर और एक्ट्रेसेस भी इतने एरोगेंट नहीं हो सकते थे। एक मॉडल जिसने अभी अभी इंडस्ट्री में कदम रखा है, अपने ऐसे रवैये से तो कायरा खुद के लिए ही कब्र खोद रही है। उसने बहुत लोगों को नाराज किया है, इसलिए जब शुरुआत में उसने अपना करियर स्टार्ट किया था और जब वो इतनी पॉपुलर नहीं थी जितनी वो आज है, इंडस्ट्री के कुछ ऐसे लोग थे जो उसके इन नखरों से तंग आ चुके थे। उनमें से कुछ लोगों ने उसे बाहर डिनर पर ले जाने के लिए भी बात की थी ताकि वो उसे अपनी पब्लिसिटी करने के लिए फोर्स कर सकें। प्रिया अपने हाथों की घड़ी करते हुए मुस्कुराने लगी। ऊपर ऊपर से देखा जाए तो ऐसा लग रहा था कि वो लोग खाने पर एक पब्लिसिटी डील के बारे में बात करने आए हैं, लेकिन सच तो ये था कि उस आदमी की नजरें कायरा पर थी। वो इंसान को अपने आप पर बहुत गर्व था और उसे बहुत ही ईगो भी था। साथ ही साथ वो बहुत अमीर और सोसाइटी में इज्जत रखने वालों में से था। आखिर में उसने साम दाम दंड भेद सबका इस्तेमाल करके कायरा को डिनर पर आने के लिए फोर्स कर ही लिया और आखिर में कायरा को आना ही पड़ा। लेकिन इससे पहले कि वो इंसान अपना हाथ कायरा के कंधे पर भी रख पाता, कायरा ने उसका खेल तमाम कर दिया। यहाँ तक कि उसने उसके चेहरे पर पानी का गिलास फेंककर उसे थप्पड़ तक मारा।
ये इंडस्ट्री तुम्हारे जैसे नीच लोगों की वजह से गंदी हो रही है। अगर अगली बार तुमने मेरे साथ इस तरह की हरकत करने की कोशिश की तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। सबको लगा था कि वो इंसान जिस पर कायरा ने हाथ उठाया था वो हॉस्पिटल से डिस्चार्ज होने के बाद उस पर कोई न कोई लीगल एक्शन लेगा, लेकिन अचरज की बात है कि कुछ समय बाद वो मामला अपने आप खत्म हो गया और कायरा हमेशा की तरह वही कायरा रही। बड़े बड़े फैशन डिजाइनर्स के शो के अलावा उसने कभी भी किसी पब्लिसिटी या कमर्शियल इवेंट में हिस्सा नहीं लिया। एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री में वो किसी ताजा हवा की सांस जैसी है। ये उसकी खूबसूरती और एटीट्यूड का कमाल है कि वो हमारे इंडस्ट्री ही नहीं बल्कि देश की इतनी पॉपुलर सेलिब्रिटी बन चुकी है। मुझे लगता है तुम्हारे कलीग ने जरूर कायरा के उस इंसान को थप्पड़ मारने वाली न्यूज सुनी होगी, इसलिए उसने ऐसा कहा कि जो भी कायरा को अपनी पब्लिसिटी के लिए मनाने की कोशिश करता है उस इंसान ने पहले ही खुद के लिए अपनी कब्र खोद लेनी चाहिए। प्रिया हंसते हुए कहने लगी। प्रिया की पूरी बात सुनने के बाद अर्पिता मुस्कुरा भी नहीं पा रही थी। इंडस्ट्री का इतना बड़ा इंसान भी कायरा के सामने हार मान गया और उसे हरा नहीं पाया। इसका मतलब तो यही था कि कायरा किसी मामूली बैकग्राउंड से नहीं आती थी। अर्पिता ने ये चैलेंज कैसे एक्सेप्ट कर लिया? अर्पिता का फोन अचानक बज उठा। अर्पिता अपने फोन पर अननोन नंबर को देखा। वो सोचने लगी कि ये किसका नंबर है और उसने फोन को उठा लिया। अगले ही पल फोन की दूसरी लाइन से एक क्यूट आवाज आने लगी।
प्यारी दीदी, आप अभी तक घर क्यों नहीं आई डिनर के लिए?
अर्पिता कुछ देर किसी सोच में खो गई, लेकिन फिर उसे याद आया कि प्रिया के मिलने की एक्साइटमेंट में वो अनन्या को तो बताना ही भूल गई कि आज वो उसके साथ डिनर नहीं कर पाएगी। जरूर अनन्या उसके लिए अभी तक वेट कर रही होगी। और संजय का क्या? अर्पिता को कुछ अजीब लगा और वो अपनी सीट से उठ गई। प्रिया, मेरा पेट भर चुका है, अब मुझे अनन्या का ध्यान रखने के लिए मित्तल हाउस वापस जाना पड़ेगा। हम फिर कभी किसी और दिन मिलते हैं। और फिर वो अपना बैग लेकर रेस्टोरेंट से चली गई। एक टैक्सी को रुकवाकर वो मित्तल हाउस जाने के लिए उसमें बैठ गई। वापस जाते समय वो सिर्फ यही सोच रही थी कि वो संजय को कैसे समझाएगी कि वो अनन्या के साथ डिनर करना भूल गई थी। इससे पहले कि वो कुछ सोच पाती, टैक्सी मित्तल हाउस पहुंच चुकी थी। वो जैसे ही मेन विला में पहुंची, उसने लिविंग रूम में किसी को बैठा हुआ पाया। सिंपल व्हाइट शर्ट और ब्लैक पैंट में संजय काफी मैच्योर और चार्मिंग लग रहा था। अर्पिता इस कंफ्यूजन में थी कि वो सीधा अंदर जाए या थोड़ी देर के लिए बाहर रुके। संजय को कुछ समझ आया और वो उसके ओर पलटकर देखने लगा।